मैं हुपिन की आरिया and welcome to my channel तो आज मैं आप लोगों से बात करने वाली हूं मेरी underarms routine के उपर बहुत सार लोगों की request भी होती है कि darkness जैसे underarm के नीचे हो जाती है underarm के आसपास हो जाती है एक सकिंद राइटिंग के प्रोब्लम है आज पाहर किसी ने टीवी चला रख तो मैं उसके लिए कुछ नी कर सकती है बहुत एजवा जाएगी इसलिए मैंने दर्वाजा बन कर लिया इसलिए आपको थोड़ा अहलका फुलका धुनला धुनला दिख सकता है तो हम बात करें थे underarms के बारे में अंडर आम के पास बाल होना सभी को हेर होना एकनम लाजमी है इसके ऊपर कोई शरम होनी जहीं किसी को बहुत साइर लोग चुपाते हैं परेशान होते हैं तो वह सब क्यूं होते हैं अगर आप फ्रिक्वेंट्ली वैक्सिंग कराते हैं तो definitely उसके उपर darkness हो जाती है क्योंकि हम वाकी skin को damage कर देते हैं और जब wax कराते हैं तो क्या होता है लोकल जब पार्लर में जाते हैं तो भता भी नी चलता कौन सी wax कराती है Brazilian Brazilian यह तो यहाँ पर होता नहीं है basically नॉर्मल रेक्स कर देते हैं वो लोग जिससे irritation भी फिल हो जाती है कई बार जब इन ग्रो हेर आते हैं तो वहाँ पर इचने स्टार्ट हो जाती है अगर हम बार बार उसको मतलब खुझा पुझा लेते हैं तो उसकी वज़े से भी darkness हो जाती है यही मैं बताने वाली हूं मैं अपने अंडराम रूटीन है उसकी स्किन को कैसे करती हूं मेरी अंडराम बिल्कुल भी डार्क नहीं है सबसे पहले जब भी आप स्क्रबिंग करें या आप लूफा में कोई भी चीज़ ले तो डेफिनेटल अपने अंडराम के आसपास जुरूर करें उसको उसको उसकी एक स्किन एक्सपॉलियेट होती है इसकी डाइट स्किन सेल्स होती है निकल जाती है जब भी आपको लगता है कि आपके इंडराम की बाल जल्दी निकलते हैं अपनी परसन परसन तो आप डेफिनिटली वीनिस का रिजर ट्राइ कर सकते हैं मैं को किसी ने स्पॉंसर नहीं किया है मैं बस अपना बतारियो में यह रिजर यूज करते हैं इसके रिजल बार से ज्यादा आपको चलने वाला है और इसका यह ऐसे करके ब्लेड भी आते हैं तो बहुत इजी मार्केट में मिल जाएगा आपको नहीं मिलते हैं अमेजन के लिंक में नीचे डाल दूंगी कोशिश करें हमेशा रेजर यूज करें वैक्सिंग ना कराएं और वैक्सिंग के अच्छा आपको इशारा दे देती हूं अच्छा आप देख पाएंगे आप जब देखेंगे तो यहां पर लाइन होती है तो इस लाइन के डार्शन के ऊपर साइग इधर के दरफ है रुपते हैं तो उसको शेव करना इस वाले एंगल पर और इस लाइन के नीचे जो इस डिरेक्शन में होते हैं उसको शेव करना है ऐसे उल्टा ठीक है तभी आप एकदम क्लोजर शेव ले पाएंगे क्लोजर तरीके से उसको निकाल पाएंगे और ऐसी फीलिंग ले पाएंगे जैसे आपने डेक्स करा ली है बहुत हार्श मद हुआ कीजिए यह करना है स्क रोलोन भी आप यूज़ कर सकते हैं बट मैंने सुना है रोलोन स्किन के लिए बहुत अच्छा नहीं होता बट क्या करें अगर हम प्रेजेंटेबल लगना चाहते हैं हमें स्मेल नहीं चाहिए तो यह चीज़ यूज़ करने ही पड़ती है मैं पर्सनली जो है निव्या का जो यह पर्ल ब्यूटी है यह यह उसकरती हो इसको हलका शेक कीजिए और अच्छी से लेयर अपने अंडर आंस के अदर ढ़लिये बास यू बुट्टो को 48 आर्स यह बोलता है बट 24 आर्स ही कहीं नहीं जाता है बहुत बीनी बीनी इसकी श्मेल है ओर पावर रिंग नहीं ह इसके अंदर गैस है तो आपको ऐसा नहीं के हजार स्प्रेय मिलेगा ऐसे कुछ नहीं बट बहुत अच्छा अंडर आंस के लिए आप रोलन भी उसकर सकते हैं हफते में एक या दो बाद स्क्रबिंग कर सकते हैं बिलकुल अगर आप स्क्रबिंग नहीं करना चाहते हैं नहीं पर फुंसियां यह सब चीजे हो जाती है और नॉर्मली तो आप कोशिच करें कि आप कोई भी मतलब ऐसा हार्ड लेमन ये वह यूज करने से बचें क्योंकि कोनी अलबो वाली बात अलग होती है अंडर आम्स इस डिफरन थींग तो आप इरिडेशन कर सकते हैं तो हल यह सब राज होता है यह मेरा अंडर रूटीन था अगर आप लोगों करते हैं तो प्लीज मुझे कोमेंट के थूर बताइए और नहीं करते हैं तो करके देखिए आपको भी फायदा होगा आपको बेनिफिट मिलेगा और इसके अलावा मैं कुछ एक्स्ट्रा करती नहीं अ हाफिस है पर अक्षा मंदन हैपी बकरी इन सबको तब तक लिए खुश रहिए बबाए और टेक केर